Hello, I am Paresh Solanki, international export import trainer. Inside of logistic video में आपका स्वागत है। मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा आपका कॉन्ट्रैक्ट हो गया, परफॉर्मेंस जो इनवॉइस वो साइन एंड स्टैम्प हो गया, उसके बाद बायर से निगोशिएशन कैसे करना है and mainly in logistic and container freight. देखिए अभी का सिचुएशन आपको बता दूं मैं, अभी Export के लिए कंटेनर इंडिया में नहीं मिल रहे हैं। ये सिचुएशन है कि इंडिया के अंदर खाली कंटेनर अवेलेबल नहीं है। अब ये शॉर्टेज क्रिएट कैसे हुआ तो मैं आपको बताऊँ। देखिए आफ्टर लॉकडाउन इंडिया का Export बढ़ रहा है और इंडिया का जो मेनली चाइना से import था, गवर्नमेंट की पॉलिसी की वजह से चाइना से जो import था वो डाउन हो रहा है और बहुत कम हो गया और कम हो रहा है, बहुत कम हो गया है और कम हो रहा है। तो क्या हो रहा है कि जो मेन import हमारा था वो चाइना से था, अब चाइना से जो है import हो नहीं रहा है, तो चाइना से कंटेनर आ नहीं रहे। वरना हम क्या करते थे, चाइना से कंटेनर बहुत सारे आते थे, वो कंटेनर को खाली करके हम हमारी प्रोडक्ट भर के उसे Export कर देते थे। क्या कर देते थे? Export कर देते थे। तो मैं आपको बताऊं अभी के न्यूज़ के हिसाब से मैं आपको बताऊं कि इंडिया में कंटेनर की शॉर्टेज है और आपको बता दूं इंडोनेशिया के अंदर भी कंटेनर की शॉर्टेज है। मेरा एक स्टूडेंट वहां पे वो बता रहा था कि सर यहाँ पे भी कंटेनर नहीं मिल रहे। कंटेनर की शॉर्टेज होने के 2-3 रीजन है। एक तो क्या हुआ कि import कम हो गया तो कंटेनर आने बंद हो गए। दूसरा डिमांड बढ़ गई है। अब देखो क्रिसमस आ रहा है, दिसंबर के अंदर क्रिसमस आ रहा है, तो अभी जो नवंबर में गुड्स जाएगा तो 15 दिसंबर तक वहां पहुंचेगा ना, तो यहाँ पे डिमांड बढ़ गई है। और कोरोना आ गया तो कोरोना की वजह से भी इन्वेंटरी का जो है शॉर्टेज हो गया। तो अभी शिपिंग लाइन के पास कंटेनर नहीं है, उसको बोलेंगे इन्वेंटरी शॉर्टेज है। क्या है? इन्वेंटरी शॉर्टेज है। अब इसका इफेक्ट क्या हुआ, देखो यहाँ पे क्या होता है, business is all about demand and supply. तो अभी देखिए कंटेनर का डिमांड बढ़ गया है, सप्लाई शॉर्टेज में, तो क्या होगा, प्राइस हाइक होगा। क्या होगा? प्राइस हाइक होगा। मैं मेरे सीएच से बात कर रहा हूँ, मैं खुद भी एक एक्सपोर्टर हूँ, रेगुलर Export करता हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है, देखो मैं कंटेनर का बात किया सीएच को, बोले सर अभी आपको भेजना है तो प्राइस बहुत हाई आएगा। मतलब हाई मतलब कितना, जो कंटेनर नॉर्मली $1000 में मैं भेजता था उसका $2000, कितना $2000, डबल हो गया ना, कंटेनर का प्राइस डबल हो गया। जो 1200 1500 में कंटेनर जाता उसका लाइक 2000 या $2200 प्राइस हो गया है, तो बहुत ही महंगा हो गया है। अब मैं यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूँ कि प्राइस क्या हो गया, हाई हो गया। अब जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था, देखो सभी एक्सपोर्टर की बात कर रहा हूं, जो भी एक्सपोर्टर ने कॉन्ट्रैक्ट किया वो तो पहले से डन था कि हम आपको सीएफ जो है प्राइस इतना है हमारा। जब हमने कैलकुलेशन किया तभी हमने कंट्री का रेट क्या कैलकुलेट किया था, लाइक 1200 कैलकुलेट किया था। अभी हम जब एक्चुअली कंट्री बुकिंग करते हैं तो कब कितना मिल रहा है, 1800 मिल रहा है, या दूसरी कोई शिपिंग लाइन में तो 2000 मिल रहा है। जैसे कि बहुत अच्छी मतलब मक्स वैसी होगी तो उसमें 2000 है, दूसरी शिपिंग लाइन उसमें ऑप्शन आपको मिलते हैं, तो अराउंड 800 टू 2000 हो गया है। अब हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो 1200 लिखा था, अभी क्या हो गया, अभी यहाँ पे देखे क्या हो गया, 1800 से 2000 हो गया। समझो 2000 समझते हैं तो $800 का इंक्रीज हो गया। वो क्या होगा, हमको लॉस होगा ना, क्या होगा, हमको लॉस होगा। अब इसमें एक्सपोर्टर क्या कर सकता है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन है। यहाँ पे पहले तो एक बार सीएच को बोलिए कि भाई मैं रेगुलर एक्सपोर्टर हूँ, तुमसे इतना कंट्री मंथली या सालाना उठाता हूँ, तो प्लीज़ मुझे कोई अच्छा रेट निकाल के दो क्योंकि मेरा कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी डन हो गया। आप जितना CHA के साथ निगोशिएट करोगे, उसे बोलो यार बहुत अभी देखो कोरोना चल रहा है, ऐसी अच्छी मतलब अच्छी तरह से निगोशिएट करोगे तो वो आपको 200-300 डॉलर कम करके देगा। या वो क्या करेगा, देखो यहाँ पे क्या है, स्विच तो हर जगह पे होती है, दबाना पड़ता है। क्या होती है, स्विच तो हर जगह पे होती है, दबाना पड़ता है। तो 2-3 और शिपिंग लाइन के रेट भी निकालेगा। वो क्या करेगा, 2-3 और शिपिंग लाइन के रेट भी निकालेगा जिसमें 100-200 डॉलर कम हो, जिसमें 100 और 200 डॉलर कम हो। प्रैक्टिकल चीज, तो 100-200 डॉलर वहां से हो गया। अब दूसरा बायर के साथ निगोशिएशन कर सकते हो। मतलब क्या करना, देखो बायर हमारा जेन्युइन है तो उसे आप जेन्युइनली रिक्वेस्ट कर सकते हो। हमारा जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो हमने ये फ्रेट गिना था, अब ये कंटेनर की हाई डिमांड की वजह से यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हो गया, तो फिर आप जो है उससे मांग सकते हो कि can you pay half, और फुल भी मांग सकते हो, बट फुल मांगो तो हाफ देगा। उसको बोलना है कि let's do it 50-50, 50% you bear it, 50% we bear it, because it is all about situation. के सिचुएशन के हिसाब से हमको ये करना पड़ रहा है। आप उसे सिचुएशन के हिसाब से रिक्वेस्ट कर सकते हो। पहले उसे बोले कि आप पे कर दीजिए तो बहुत अच्छी बात है, तो फिर उसको भी प्रॉब्लम होगा थोड़ा बहुत, तो आपको क्या करना है, let's do one thing, half आप पे करो हाफ हम पे करें। तो निगोशिएशन करने से काम होगा। देखो बात करने से बात बनती है, समझ में आ रहा है। तो कई ऐसे बायर है तो वो आपको नहीं भी देंगे, वो तो बोलेंगे कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो डन हो गया, बाकी अच्छे बायर हो गए तो आपको दे देंगे, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए एक्सपोर्टर को लॉस हो रहा है, समझ में आ रहा है। तो हम जब export import business करते हैं तो इस सिचुएशन को भी हमको क्या कहें, कंसिडर करना है और निगोशिएशन करना पड़ेगा। स्किल है निगोशिएशन करना, ये क्या है, स्किल है, तो आप निगोशिएशन कर सकते हो। मैं खुद भी एक एक्सपोर्टर और मैंने अभी ऐसा ही किया कि मेरे CHA ने मुझे लाइक 2000 रुपीज़ का कंटेनर का रेट दिया था, तो मैंने पूरा उसको बोला कि भाई यार इतना मेरा रेगुलर काम है, इतना काम है यार, तुम मुझको डिस्काउंट करके दो, थोड़ा तो करो कुछ, और शिपिंग लाइन ढूंढो। वो क्या बोलेगा, वो भी होशियार बंदा है, पर उसको भी क्या है, देखो ज़्यादा लेना नहीं है, पर शिपिंग लाइन से आगे आ रहा है ना, तो उसको क्या कर सकते हैं, कोई सस्ती शिपिंग लाइन मिल जाए, 2 दिन डिले हो तो चलेगा, बट लाइक समझ में आ रहा है, तो वो भी आपके पास ऑप्शन है तो, वरना अगर आपको जो पेरिशेबल प्रोडक्ट वगैरह तो डिले में नहीं चलेगा, बट उसको आप ऑप्शन दे सकते हो। तो उसने मुझे 1800 करके दिया, $1800 का मुझे फ्रेट दिया। तो प्रैक्टिकल चीज़ है, ये क्या है, प्रैक्टिकल चीज़ है। और बायर को भी, बायर के साथ भी निगोशिएशन करना है, वो भी बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे CHA के साथ भी निगोशिएशन करना, वो भी बहुत ही अच्छी बात है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है निगोशिएशन करना। अभी जो सिचुएशन है कंट्री शॉर्टेज का, वो लाइक 2 से 2.5 महीना चलने वाला है, तो अभी आप प्लानिंग कीजिएगा। अगर आप एक्सपोर्टर हो, आपका गुड्स जाने वाला है, तो अभी से आप प्लानिंग कीजिएगा। और आपको एक और बता दूं, आप अभी से प्लानिंग करोगे तो अच्छी बात है। नेक्स्ट आपका 1-2 महीने में कोई शिपमेंट है, Export है, तो पहले से प्लानिंग करके चलिएगा। देखो Export import में स्मार्ट बनना, होशियार बनना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये आप स्मार्ट बनिए, होशियार बनिए, निगोशिएशन करिए और अच्छा प्रॉफिट कमाइए। और भी आपको Export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। Let's go global together. Thank you.